पर शिंगल वन लाइनर कुशन आ जाता है लेकिन वर्तमान के एक्जामों की यह दिह हम बात करें तो आप देखते हैं एक तरब चार तो यहार दिये जाते हैं और सामने चार तितिया और कहता है मिलान करो मिलान करो तब तक तो ठीक है लेकिन एस अंगर जब पूछ लिया जाता है तो कुशन थोड़ा ओटेड़ा हो जाता है ठीक है क्यूंगि मिलान करने वाले मक्षर दोम जुगाड उजिया और नापा काम हो जाता है ठीक है चलिए आए देखते हैं अभी तक तो यहार से जेनती चुनिए जो की चेत्र मास की सुकल पक्स की तेरस के दिन मनाई जाती है यानि की ऐसी कोण सी जेनती है जो चेत्र शुकल तेरस को आती है तरियो दशी को आती है तेरस को मतलब तरियो दशी ठीक है तो निम्न में से ऐसी कोण सी जेनती है जो चेत्र शुकल तेरस को आती है, option number एक है महवीर जेनती, आप कहेंगे सर इसके आगे मदबढ़िये, महवीर जो जेनती है वो ही आती है आपके कब, याद रिखेगा चेत्र सुकल तेरश को, और याद रिखेगा इसी महवीर जेनती के उशर पर, हमारे राजस्तान में कहां पर मेला भरता है, तो है आपके श्री महवीर जी करोली, श्री महवीर जी जो करोली है, आपके चांदन गाओ, याधा से एक नदी का उद्गम भी होता है वो है गंबीर नदी, वैसे ये जो गंबीर नदी है ये पाँच नदीऊं से मिलकर बनी हुई है ठीक है? कौण-कौण सी? तो आपके अट् इससे जिल्ले में पत्थर मार हुली परशिद है पत्थर मार हुली लेकिन कुछ इस्पेशल है जैसे आपके सामने है एक तो पत्थर मार हुली एक है लट मार हुली ये और ज़्यादा important है याद रिखेगा very very important ये इन दोनों में एकसर confused हो जाता है कि पत्थर मार होली कहां की परसिद है भीलवाडा, ब्यावर, सवाई मादेपुर या बाडमेर और लट मार होली कहां की परसिद है देखें पत्थर मार जो होली है ये तो आपके परसिद है बाडमेर की और जो लट मार होली है ये है आपके श्री महावीर जी करोली लट मार है करोली और पत्थर मार है याद रिखेगा बाडमेर तो very very important अकसरीन में confused हो जाता है चलिए अगला कुशन देखे अपने आप में बहुत important के यहार है कई परकार के यहाँ श्री कुशन बनते हैं काण काण से बनते हैं उनके साब चर्चा करेंगे विलाल आप यह बतेए कि यह किश महा में आता है बतेए फटा-पटा विल्कुल साबास अभी कोई दिक्कत ही नहीं चत्रमास लेकिन इसके बारे में पूरी चर्चा करते हैं आई ये आप भी कमेंट करके बताएगा इन सब की बारे में ठीक है आई ये देखते हैं कौन कौन सेक्यूशन मनते हैं गणगूर कब पहला कुशन तो है कौन से महा में आता है दूसरा कुशन परशिद कहां की है गणगूर तीसरा कुशन किसकी पुझा होती है इसमें ये तीसरा कुशन गणगोर इसका अर्थ क्या है फिर आपके यहां से शुरू होता है कि गुला भी गणगोर कहां की परसिद है फिर है आपके बीना इसर की गणगोर कहां की परसिद है फिर आपके लिए एक और क्यूशन है दिंगा बेतमार गणगोर कहां की है अच्छा क्यूशन इसकी अलावा भी है जैसे दिंगा गणगोर अच्छा कावद का समन्द कि श्रिया सत्य है ऐसे भी क्यूशन आते है तो देखिए सबसे पहला फैक्ट गणगोर किश महा में आता है तो आप कहेंगे चत्र महा में चेत्र महा के अंदर आता है और कितने दिन तो याद रिखेगा 18 दिन तक मनाये जाता है कौन सा तेहार गणगोर गणगोर कहां के परशिद है आप कहेंगे राजदानी जैपूर और साथ में ये भी याद रिखे जैपूर के अंदर ही RTDC होटल है जिसका नाम है गणगोर गणगोर की जो पूजा है इस दिन देखे अर्थ और पूजा तो दोनों ये की बात हो गई देखे इन दोनों को ही एक समलित रूप से हम समझ लेते हैं ठीक है देखे गणगोर का अर्थ गणकार्थ होता है भगवान शिव और गोर का अर्थ होता है पारवती जी गण या फिर इशर शिव पारवती जी ने भगवान शिव को प्राप करने के लिए जो वर्त किया था वर्तमान के अंदर इसे हम किश रूप में मनाते हैं, गणगोर के रूप में, ठीक है, गुलाबी गणगोर कहां की परशिद है, तो आप कहेंगे, गुलाबी गणगोर जो परशिद है, वो है आपके नाद दुआरा की, नाद दुआरा कहां पर, याद रिखेगा रासम, ठीक गंगोर कहां की परशिद है तो धिंगा बेतमार ये है आपके जोतपुर यानि की मारवाड की और धिंगा गंगोर कहां की परशिद है तो याद रिखेगा उदेपुर की और ये धिंगा गंगोर वही है जिसका उल्ले करनल जमस्टोड ने किया था करनल जमस्टोड दुवार उल्लेकित गणगोर, कौन सी रियासत की है, तो याद रिखेगा उदेफुर की, हाडो लेडूबियो गणगोर, ये जो कहवत है, ये बुंदी से है, और एक चीज आप सब समझते हैं, आपने एक कहवत भी सुनी है, तीज तेहारा बावडीर लेडूबी गणगोर, तेहारों है, सरवादिक इद गाये जाते है, सरवादिक, इत्तों वाला तेहार भी कौन सा है, याद रिखेगा, गणगोर, पहले कभी गणगोर बुंदी की परशिद दुआ करती थी, लेकिन जो हाड़ा फेमली थी, वो जो सासक थे, उनके जो भाई थे, वो उसके अंदर डूब ग जाती है, याद रिखेगा चेत्रमाह में, परशिद कहां की है, याद रिखेगा जैपूर, गण का मतलब शिव है, गोर का मतलब पारवती जी है, गुलाबी गणगोर कहां की परशिद है, ना दुवारा, बिना इसर की गणगोर जसलमेर, धिंगा बेतमार जो गणगोर है, वो है आपके जोतपुर की, धिंगा जो गणगोर है वो है आपके उदेपुर की और हाडो ले डूबियो गणगोर का कहावत जो है, इनका समन कोन सी रियाद सच्छे है तो याद रिखेगा बुंदी, ठीक है, और तेहारों का समापन गणगोर में होता है और सरवादी गितों वाला तेहार भी कोन सा है, याद रिखेगा गणगोर, ठीक है, हाँ, सैली है, ठीक है, इलिए रहे न, चले हम आगे, ठीक, तो ये पूरा कंसेप्ट हो गया गणगोर के बारे में, ठीक है, सती चली, आगे चले, चली अगला कुशन, कुशन नमर फूर, बताएगा, निम लिखित में से, कौन सा तेहार, एक कलेंडर वरस, विक्रम समद्थ के अनुशार, सबसे बाद में आता है, कौन सा तेहार है, जो सबसे बाद में आता है, बताएगा, इस कुशन के बारे में, फट जल्द बाजी बिल्कुल नहीं करनी है निम लिखित में से कॉंडशा तेहार एक कलेंडर वरस विक्रम शमत के अनुसार सबसे बाद में आता है ठीक है ठीक है चलिए बिल्कुल सबीके बिल्कुल इसका जो राइट आंस्वर है वो है आपके हुली देखिए दो कंसेप्ट होते हैं मैं दोनों यह आपको समझा देता हूँ ताकि किशी परकार की कोई दिक्कत नहीं रहे वरना ये रहेगा अक्सर इसका आंस्वर होली क्यों गणगोर क्यों नहीं है ठीक है तो आराम से देखिएगा विक्रम समत के अनुशार ठीक है देखिएगा हमारे पास में एक तो है कहवत कहवत है तीज तो यहारा बावडी लेडूबी गणगोर अब इस कहवत ऐसी क्यों है तो इसके पीछे भी एक रीजन है लेकिन कोई नहीं अभी इसके बारे में हम चर्चा नहीं करेंगे एक्जाम में आपके डाइरेक्ट फेक्ट जो आएगा उनके बारे में चर्चा है एक है विक्रम समंध कलेंडर देखिए इस कहवत के अकोडिंग तेहारों की जो सुरुवात है वो है आपके कहां से तीज से तेहारों की शुरुवात और तेहारों की जो शुरुवात है वो इसी तीज से है लेकि तीज कौन सी है तो याद रखना है ये छोटी तीज है छोटी तीज कब आती है तो याद रखेगा स्रावन शुकलेत्र तिया इस दिन मानी जाती है काहवत के अकोडिंग तेहारों की शुरुवात और गणगोर के दिन क्या है तेहारों का समापन और गणगोर आती है चेत्रमाह में विक्रम समंद कलेंडर के अनुशार पहला तेहार कोड़ सा है तो याद एकना है विक्रम समंद कलेंडर के अनुशार जो पहला तेहार है वो है गणगोर और अंतिम तेहार कोण सा है विक्रम समथ कलेंडर के अनुशार तो आप कहेंगे बई सिंपल सी बात है विक्रम समथ कलेंडर के अनुशार हम जब विक्रम समथ नया ब्रस मनाते हैं तो चेत्रमास से शुरू होती है और अंतिम जो तेहार है वो विक्रम समथ कलेंडर का देख लीजे, चेत, वेसाग, जेट, असाट, शावण, भादू, आसूत, काती, मिंक, शर्पो, मा, फागन, फागने, और फागन पूर्णे मा को होली, ये लीजे होली, ये हो गया, विक्रम समंध कलेंडर के अनुसार अंतिम तेहार, ये पहला तेहार, ये इस कहवत के अकोडिंग पहला तेहार, और ये आपके तेहारों का शमापन, याद रिखेगा, वेरी वेरी इंपोर्टेंट फेक्ट होते हैं, एसेक्यूशन, ठीके, और एसेक्यूशन, आपको पता ही, अभी हमने देखा, क्यूशन पूछा भी गया है, ठीके, तो इन दोनों के बारे में थोड़ा अच्छी बात है, ठीके, आगे बढ़ जाए न, बढ़ी तीस बादवे में आएगी जी, ये थोटी है, अगला देखे, क्यूशन नमर है आपके सामने 5, एक तरफ इस्तान है और एक तरफ उत्सव है, मिलान करना है आपको, करदी जी फटाफट मिलान, देखे क्या कह रहा ह महवीर जी करोली, और महवीर जी करोली, एक तो हम पढ़ गया है, महवीर जेंती, चेतर सुकल तेरस को, और महवीर जी मेला बरता है करोली में, और इनमें से करोली में क्या है, तो आप कहेंगे लट है, यानि कि लट मार जो होली है, वो कहां की है, करोली की, भिनाई कहां प पीचे हे बाड्मेर और बाढ्मेर का है आपके पत्थ नामर में लट्ट मार है करोलि में कोडा मार है भिनाय अजमेर में और नाम उत्षव है सांगोड वो भी कौन सा इसतान है शांगोड या द रखेगा छलिए अगला कृष्ण कि क्विश्ण नमर या पूछ रहा है विक्रम समंध पंचांग के अनुशार गणगोर तेहार किस दिन मनाया जाता है सिंबल सी बात है चेत्र मा है और शुकल पक्स है और यहां पर option के according देख लीजीगा चेत्र शुकल तिरतिया चेत्र शुकल तिरतिया याद रखेगा option number age correct answer गणगोर और इसके बारे में हम पूरा पटके आई है ठीक है अगला question कौन से महिने में 30 का तेहार मनाया जाता है कोई question पूछा जाएगा निकि कौन से महां में 30 का तेहार तो याद रखेगा यह जिस 30 की बात कर रहा है वो 30 है आपके छोटी 30 चोटी 30 याद रखेगा यह किस महां में आती है तो आप कहेंगे यह आती है स्रावन माश में और चोटी 30 वे तेहार है जो पती और पत्नी के प्रेम का तेहार होता है चोटी 30 स्रावन माश कोण सी तो आप कहेंगे स्रावन शुकल तरतिया याद रिखेगा छोटी जी ओप्शन नमबर A is correct रांसवर ठीक है अगला क्यूशन देखिए क्यूशन नमबर है आपके सामने 8 राजस्तान के कौणशे शेतर में चेत्र सुकल पंचम को गुलाबी गणगोर मनाई जाती है ये लीजिए ये भी ध्यान रकियेगा गुलाबी गणगोर करा बाती है चेत्र सुकल पंचम को और आपको बता है गुलाबी गणगोर कहां की परसिद है ये làb assistance का भी कुशन है और RS में भी पूचा गया था याद रिखेगा गुलाबी गंगोर कहां की है तो याद रिखेगा ना दुवारा हम पढ़े आए हैं ना दुवारा कहां पर है रासमन ना दुवारा का प्राचिन नाम जरूर याद रिखेगा शिहाड और एक ये भी याद रिखेगा आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है कि शिहाड का नाम ना सेलक्षन परदान किया था और शिहाड में मूर्ती स्तापित कीती सिरनाजी की इसलिए इसका नाम भी क्या पढ़ गया था नादुवारा रास्म ठीक है चलिए अगला जुशन नमर है नो बुंदी की कजली तीज का तेहार कब आता है लीजिए बुंदी की कजली तीज है बताईए आप वो यह शिहाड है वो सिवाड है वो स्वाई माध्यपुर में आपके बिलकुल सही है बिलकुल बहुत ही शांदार बताईए बुंदी की कजली तीज बुंदी बड़ी तीज सातूरी तीज और बुंदी की जो कज़ली तीज है ये किश महा में आती है तो आप कहेंगे ये आती है भादर определ पद करशन तरतिया देखिए ये ही आधकना है तीज एक तो है छोटी तीज, एक है बड़ी चोटी तीज आती है श्रावन वास मैं बड़ी आती है बे से बड़ी और बे से पक्स की, तिरतिया। और यह जो बड़ी वाली है, यह है कर्षन पक्स की, कर्षन पक्स की तिरतिया। यह छोटी। यह थे बुंदी की आए ना वो राजस्तान में तेहारों की शुरुवात स्रावणी तीज स्रावणी तीज का मंदब समझ गये ना छोटी तीज उटी तीज से होती है और अंत किस से होता है तो वोई तीज तेहारा बावडिर लेडू भी गनगोर ये लीजे चेत्रे शुकले तरतिया याद रखेगा चेत्रे शुकले तरतिया चीके चलिए नेक्स्ट ये लेजी ओर इंपोर्टेंट हरियाली तीज मनई जाती है हरियाली जो तीज है ये कब मनई जाती है बताईए हरियाली तीज दो नाम याद रखे एक तो है कजली तीज एक है हरियाली तीज आती है भाधर पद में और हरियाली तीज आती है स्रावण माश में ये है बड़ी तीज ये है छोटी तीज स्रावन शुकल तरतिया हरियाली तीज याद रिखेगा ठेक है तो कजली तीज भाधरपद आपके कर्शन तरतिया और हरियाली तीज स्रावन शुकल तरतिया स्रावनी तीज बोलते आप इसे क्षिशन नमर 12 हिंदु पंचांग के अनुशार चोटी तीज का तेहार किश महा में मनाया जाता है चोटी तीज का तेहार किश महा में मनाया जाता है अब सिंपल सी बात है चोटी तीज मतलब यहाँ पर दो चीज फिर रिपीट कर रहा हूँ चोटी तीज स्रावनी तीज मतलब रियाली तीज तीक है और छोटी तीज का मतलब आप समझी गए स्रावन शुकल है तरतिया ओप्षन नमर ए next बुड़ी तीज मनाई जाती है वोई बुड़ी है मतलब बढ़ी है मतलब सातुड़ी है मतलब कजली तीज है मतलब बुंदी है यह हो और सब कुछ बे बे है तो मतलब बे से भादर पदकर्शन तिरतिया है ओप्षन नमर ए इस करेक्ट टांस्वर ठीक है चली यह अच्छा क्युशन है बई यह कही बारे से पूचता है डायरेक्ट पर्यूशन पर्वे किस समुदाय से समंदित है पर्यूशन जो पर्वे है वो किस समुदाय से समंदित है तो याद रखिए पर्यूशन पर्वे की दो खास बत है एक तो यह जेन धरम से समंदित है और दूसरी बात यह भादवा में आती है बादवा मतलब भादरपद, ठीक है, भादरपद महा, भादवा यानि की भादरपद महा और कौन सा तो जेन धरम, ठीक है, option number C is correct answer, अगला question देखे, question number है आपके सामने 15, पुछा जा रहा है, विक्रम समन्द पंचांग के अनुसार, सीतला अश्टमी किस दिन मनाई जाती है, अब नाम सही है सीतला अश्टमी, तो देखे, सीतला अश्टमी का बाती है, आप कहेंगे चेत्र कृष्ण अश्टमी जो है, वो है आपके सीतला अश्टमी, क्यूंकि एक दिन तो सीतला माता का मिला भरता है, याद रखेगा, और एक मारवाड के अंदर उत्सव होता है बाशोड़ा भोग भी लगता है सितला माता जी, अगला किशनली जी, जैपुर में जो तीज की शवारी है, वो किस महा में निकाली जाती है, तीज की शवारी और घंगोर देखने के लिए ही तो परताब शिंग ने जैपुर में क्या बनाया था, हवा महल, तो ये जो तीज की शवारी है, ये जिस तीज की बात हो रही है, वो आपके देखिए जैपुर है, पहले क्या है, जैपुर, देखिए एक जो तीज है, वो बुंदी की परशिद है, लेकिन वो बुंदी वाली तीज कोण सी है, तो आप कहेंगे बूस से बुंदी, और बूस से बुड़ी, बुड़ी मतलब बड़ी, बड़ी मतलब कजली तीज, कजली तीज का मतलब भादवाली तीज, ठीक है, भादवा, और यहां पर जेपुर की तीज बूच रहा है, और तीज, जेपुर मतलब छोटी तीज, छोटी तीज मतलब हर्याली तीज, हर्याली तीज मतलब श्रावनी तीज का मतलब शरावनन शुकलतर्थि या बुंदी आए तो भादवाली तीज है बड़ी तीज, जैपुर में तीज के शवारी आए तो यादगना है, फिर्वणी चोटी की बात होगी, बुंदी में बुधी यानी की बड़ी की बात होगी, अगला राजस्तान में खेजडी वरक्स की पुजा किस परवे पर की जाती है खेजडी वरक्स की पुजा देखेए विसे इनके बारे में कावद भी है खेजडी के बारे में कि गाउं गाउं खेजडीर गाउं गाउं गोगो एक तो यह important होता है कि खेज़ी वरक्स के नीचे किस लोग देवता के थान होते हैं तो याद रिखेगा गोगाजी की गाउं गाउं खेज़ी डिर गाउं गाउं गोगो अच्छा दूसरी बात यह भी है कि खेज़ी वरक्स की पुजा है वो किश परवे पर होती है तो आप कहेंगे विजया दस्मी आप कहेंगे सर विजया दस्मी तो ऑप्शन में नहीं है विजया दस्मी का मतलब भी है दसेरा ठीके? बूराई पर अच्छाही की जीत option number D is correct answer कोणसा याद रिखेगा दशेरा ठीके? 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 राजस्तान में निम्न में से कोणसा तेहार सरावण माश में नहीं आता इस परकार के कुशनों का ध्यान रिखेगा? राजस्तान में निम्न में से कोणसा तेहार शरावण माश में नहीं आता है नाग पंचमी, पीज, रक्सा बंदन या जन्नमाश्टमी आप कहेंगे सर इस option के अनुसार तो हमें पता चल गया कैसे पता चला? कि यह जो जन्नमाश्टमी है जन्नमाश्टमी में मतलब यह पगवान श्री कर्षन से संबंदित है कर्षन जन्नमाश्टमी है और कर्षन होर चाय राधा इन दोनों की जो बात जिस महां से है वो भादरपत से है option number D is correct answer option number D is correct answer याद रखिएगा अगला question देखिए question number है 19 चिद्रित मटका जिसमें दिपक जलता है किश नर्ते की विशेश्टा है चिद्रित मटके में दिपक रखकर जो नर्ते किया जाता है वो कहलाता है आपके कौन सा आप कहेंगे गुड़ला नर्ते यह जो गुड़ला नर्ते है यह मारवाड का परशिद है और याद रखिएगा very very important यह कब आता है तो चेत्र करशन अश्टमी को याद रखिएगा चेत्र करशन अश्टमी मारवाड का है और जिद्रित मटके में दिपक रखकर किया जाता है आपको बताओगा 14 सुब्राणवे के अंदर कोशना का युद हुआ था सातल देव के समय इसी युद में तो सातल देव भीर गति को प्राप्त हो गये थे लेकिन वो जो गुड़ला खा है जो पिमपाड सेयर से कुवारी कन्याओं को लेकर गया था कोशना का युद है कोशना जोदपूर में आता है ये लीजिए कुशन है मारवाड के परशिद गुड़ला नर्त्या या गुड़ला उत्त्तव की शुरुआत जोदपूर के कि शासक के काल में हुई थी राव माल देव राव जोदा, राव रणमल या राव शातल देव अब सिंबल सी बात है ये किस की याद में किया जाता है तो आप कहेंगे राव सातल क्योंकि राव सातल जिस समय मारवाड के सासक थे उसी समय अजमेर के जो हक्किम थे मलुखा, उनका सेनापती जो गुड़ले खाँ है वो हमारे मारवाड में आता है और पिमपार से कुछ कुमारी कन्याओं गुठा ले जाता है इनको वापस बचाने के लिए जाते हैं सातल देव सातल देव और गुड़ले खाँ के मद्ये 1400 ब्राणवे के अंदर कोशना का यूद लड़ा जाता है ठीक है उसी के अंदर वीर गती को प्राप्त हो जाते हैं राव सातल देव लेकिन गुड़ले खाँ के हत्या कर देते हैं गुड़ले खाँ का जो छिद्रित सर है वो मारवाड लाया जाता है जहांपर गुमारी कन्याओं दुआरा पूरे मारवाड में गुमाई जाता है आज भी छिद्रित मटके में दिपक जला कर जो नर्तिय करते हैं वो ही है गुडला ठीक है नेक्स्ट राजस्तान में गुडला तेहार का बाता है वो ही बात है उसी दिन आता है जिस दिन शीत्ला अश्टमी आती है हम चर्चा करके आए हैं तो यहां पर जड़ा हम टाइमकराब करेंगे नहीड़ तो यह आप क्या हो जाएगा शीत्ला अश्टमी का मतलब होगा चेत्र करशन अश्टमी और सथन नमबर सी सुची एका, सुची दो से मिलान करना है और एक तरब एका दशी दे रकी है और एक तरब महा दे रकाया और पूछ रहा है मिलान करना है सबसे पहले वो ढूंड लिजिए जो आपको आते है इश्परकार के प्यफेक्ट में पातैये इसमें से कौन सा आपको आता है वोई करना है चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले वहीं जहां से आपको आता है देव उठनी ग्यारस देवता कब उठते हैं जब ज़्यादा शोर हो जाता है मतलब दिपावली कार्थिक तो देव उठनी हो गई आपके कार्थिक जल जुलनी देवता जुलते हैं भादवे में फिर है आपके निर्जला एकादशी और निर्जला जो एकादशी है यह आते है आपके जेस्ट महा में और यह लीजिए कामा एकादशी आपके चैतर महा में मतलब जो option हो जाएगा एक तीन दो च्यार एक तीन दो च्यार option number C तो याद रिखेगा very very important ठीक है चलिए अगला question ये बड़ा ये ओर important question लीजिए बड़ा ultimate सा question आ गया है आपके सामने बहुत जोरदार विक्रम समन्थ के अनुसार एक वरश में आने वाले निमलिकी तेहारों को प्रारम से लेकर अंत में करम से जमाईए ऐसा unication होता है इनको करम से जमाना है आप कहेंगे सर करम से तो जमादेंगे पहले ये तो बते ही आते कब कपेंदे कि गनेश चतुरती का बाती है तो भादवा दिपावलिक का बाती है तो याद रखेगा कार्थिक कर्षन जन्माष्टमी का बाती है तो आप कहेंगे ये भी भादवा और गणगोर है चेतर आप कहेंगे सर प्रारम से अंत में जमाना है कोई दिकत नहीं सबसे पहले D, यानि की गणगोर, ठीक है, जेत वेसाग, जेत असाड, सावन भादवो, बाद में आएगा भादवा, आप कहेंगे सर भादवा तो दोनों है कोण साल है, आप सब जानते हैं कि कर्षन जन्मास्टमी कब आती है, तो भादवा कर्षन अस्टमी को, और गनेश च तुरती, और उसके बाद में तो होई गई आपके B दिपावली, यानि की option होगा, D, C, A, B, D, C, A, B, option number A, इस परकार से भी कुषन आते हैं, तो इनका भी आप थोड़ा सा ध्यान रखें, आपने देखा होगा, विबीन परकार के अलग-लग कुषन आ रहे हैं, ठीक है, या कोई दिक्कत है नहीं, गणगोर लीजिये चेत्रमा, कोई दिक्कत है नहीं, पर्यूशन परवे, आप कहेंगे सरी ये जैन द्रहम से संबंदित है, और ये अभी आपने बताई था, बादवा में आता, ये याद भी रखना है, खुली जो है, ये फालगुन पुर्णिमा है और बुंदी की जो कजली तीज है, वो भादरपत कर्शन तिरतिया, क्योंकि सरावन शुकल तिरतिया को छोटी तीज है, जो जैपुर की है, ये कजली तीज तो बुंदी किये, तो जो सामने है, वो सही है, एक, दो, तीन, चार, आप्शन नमबर बी, ठीक है, चलिए, अग अक्षे तिरतिया का मतलब है आखा तीज, और आखा तीज, अबुझ सावा, सरवादिक बाल विवा, वेशाग शुकल तिरतिया, आप कहेंगे सर, एक नमबर तो सही है, पर अक्षे तिरतिया, अक्षे तिरतिया का मतलब ही क्या हो गया, आप कहेंगे आखा तीज, मतलब इ इसको भी कट कीजिए, एक और दो सही है, option number A is correct answer, A भी सही है, ठीक है, चलिए next, question number है आपके सामने, यह लीजिए, और बहुत सांदार, और बहुत अच्छा question, question number है आपके सामने, 26, देखी क्या कहे रहा है, निम लिखित कतनों पर विचार करें, और निचे दिएगे, कोड के आधार पर परसन का उत्तर दें, ठीक है, पहला क्या कहे रहा है, कि निर्जला एकादशी जो है, वो जैस्ट शुकल एकादशी को आती है, आप कहेंगे बिल्कुल सही है, निर्जला यह आती है आपके भादरपद कर्शन तरितिया को बिल्कुल, और बड़ी तीज, मतलब कजली तीज, मतलब बुंदी वाले तीज है, और छोटी तीज आती है, शुकल आपके वो भी श्रावन में, तो श्रावन शुकल तरितिया है, मतलब यह सही है, तीन भी सही है, दो भी समंत का पहला मैना कौन सा है हिज्री समंत का पहला मैना कौन सा है बताइएगा अब हिज्री समंत का जो पहला मैना होता है वो होता है महरम महरम कब सुरुवाद होती है याद रिकेगा महरम very very important चीक है हिज्री समंत का पहला मैना कौन सा है महर, ये लीजिए, मिलान कर दीजिए, एक तरफ इस्तान है, एक तरफ वही है, वही important है, नहान उत्सव कहां का है, सांगोद कोटा का, लटे, महावीर जी करो ली, मतलब लट मार हो ली, पत्थर मार हो ली, बाड मेर, कोडा मार, भिनाय अजमेर, महावीर जी कहां पर है, कभी लेकिन इसमें, इस्तान है साइथ, देखिएगा, ये लीजिए, नेवले की पुजा किस दिन की जाती है, नेवले की जो पुजा है, ये किस दिन की जाती है, बताइगा, very very important, नेवले की पुजा, जिसे आप बोलते हैं न निड्री नौमी, ये वो ही है आपके, ये वो निड्री नौमी वाला ही है, आप कहेंगे सर, निड्री नौमी मतलब, निड्री नौमी मतलब का हो गया, स्रावन, करशन, नौमी, करशन पक्षमे, option number B is correct, कभी ऐसा भी भूचा जा सकता है, नेवले की पुजा, निड्री नौमी के दिन की जाती है, निड्री नौम Question number 30, खालशापंत की इस्तापना किस ने की है, खालशापंत की जो इस्तापना है, वो किस ने की है, देखे, खालशापंत की जो इस्तापना हुई है, वो ही है 1699 में, और 1699 के अंदर ही राजस्तान में परतापगड की इस्तापना हुई थी, राव परताप शिंग दुआरा परताबगड जिल्ला 2008 में बना था परताबगड की इसता आपना भी 1699 में में हो रखी है ठीक है 1799 के अंदर हवा मेल बना था 1899 के अंदर राजस्तान का ताज मेल जश्वन थड़ा बना था 1999 के अंदर तो आप सब जानते ही है परसित कारगिल का यह दुआ था यहां पर कौन है गुरू गोविंद सिंग याद रिखेगा गुरू गोविंद सिंग द्वारा खालशापन्त की क्या की गई थी इसता आपना ठीक है चलिए नेक्स्ट कुशन नमर 31 आखातीज किश महा में आती है आखातीज आखातीज का मतलब है अक्षे तर्तिया इसका दूसरा नाम याद रिखेगा आखातीज मतलब अक्षे तर्तिया आखातीज आती है वेशाग शुकल तर्तिया वेशाग शुकल तर्तिया इस दिन होते हैं शर्वादिक बाल विवा जीमनी जीमन गने काड़ा भी दिन थांठाई जे आखातीज यानि कि वेशाक शुकले तरती अबुझ सावा इस दिन आता है आपके ठीक है अबुझ सावा चलिए अगला किशन अमर है 32 ये लिए राजस्तान में उपचट कब मने जाती है राजस्तान में उपचट कब मने जाती पताईए उपचट उपचट पताईगा बताईए भई आप कहेंगे ये जो उपचट है ये आती है आपके भाधरपद कर्शन कर्शन जन्माश में दो दिन पहले चट को भाधरपद कर्शन चट तो आपके option नमर हो जाएगा C is correct आंसर भाधर पद कर्शन चट बलराम जैनते के दिन लेजिए किसे हिंदो महिने में तेजा दशम तेखिए बाबारी दशम मतलब रामदेव जी तेजा दशमी फीर तेजा जी खेजरली बलिदान यानि खेजरली मेला यह तिरवेनी शंगम है यह समझ लीजिए यह तिनो एक ही दिन आते हैं और यह जिस दिन आते हैं वो है आपके भादरपद सुकल दशमी भादरपद सुकल दशमी बाबारी दशम, तेजा दशम और जोदपूर के अंदर जो खेजरली गाम है वहाँ पर मेला भी भरता है कौन सी? इस्तान में निमलिक्षित में से कौन सा तेहार स्रावन माश में नहीं आता है स्रावन माश के अंदर कौन सा नहीं आता है देखे नाग पंचमी और इसे के अंदर आता है आपके निड्री नौमी यह पंचमी को नौमी को येसी में आता है, स्रावन के अंदर ही तो आता है, रक्षा बंदन स्रावन को ये है, बड़ी तीज और उपछट, यहाँ पर ये क्विशन डिलेट होना चाहिए, और डिलेट हुआ होगा, आप देख लेना, क्यूंकि बड़ी तीज, जो है आपके कजली तीज, ये आती है भ होना चाहिए, यूँकि इसमें दो ऐसे तेयार हैं, जो स्रावन वाश में नहीं आते हैं, ठीके, क्विशन नंबर है आपके, 34, ठीके, तो ये याद रिखेगा, भेरी, ठीके, ये दोनों इसमें, मतलब ये क्विशन डिलेट हो गिया गया था, आप बुक में भी अगला क्यूशन, क्यूशन नंबर है आपके सामने, ये लिजी, तीस नंबर, बताँए क्या पूच्ञा है, भेरी, अपके, तो आप कहेंगे, देखें, सीतल अश्ट्मी कब है, आप कहेंगे सर, शीतल अश्ट्मी चित्रमाहा के कर्शन पक्स के अश्ट्मी को है, बस यहाँ कर्शन की जगे सुकल कर दीजिए, और फिर हो जाएगा चेत्र शुकल अश्टमी और चेत्र शुकल अश्टमी को जो है वो मने जाती है आपके असोकाश्टमी चेत्र कर्षन अश्टमी को सीतल अश्टमी कर्षन की जगे शुकल कर दीजेगा असोकाश्टमी ठीक है वो सीतल अश्टमी कर्षन पक्ष में आती है ये पटवार के अंदर क्युष्ण है, संकट चोत है, संकट चतूरती अलग है, याद रखना, वो संकट चतूरती, चत्रा चोत, गनेश चतूरती वो है, ये संकट चोत है, ठीक है, तिल चो जो है, वो है संकट चोत, अब ये तो अभी आपको गहीती पता ही होना चाहिए आप ये लीजिए, क्यूशन नम्बर है आपके सामने 38 इस दिन भोजन में खीर और मालपुवा बनाये जाते हैं ब्राहमनों को भोजन करवाते हैं लोग अपने परिवार जनों के साथ में उद्यान यानि की पारक के अंदर गूमने जाते हैं कौन सा त्यार है? गुड़ला तयार आप कहेंगे सर ये तो मारवाड में है और ये तो वोई मटके में दिपपक रखे किया जाता है निर्जला एकादसी जेश्ट महा में आते है और उसमें ऐसा कुछ होता नहीं है आकातीज में धगले जिम्में ही जाँ आप्शन नमबर ए है हरियाली अमोश्या हरियाली जो अमोश्या है उस दिन कहते हैं गर में खीर और माल पे बनाते हैं ब्रामनों को भोजन कराते हैं और लोग अपने परिवार वालों के साथ में पार्क में गोमने जाते हैं यह भई ऐसे ऐसे त्यार चलिए अगला किशन, बिकानेर उन्ट महत्सव खाली जगे के महिने में मनाया जाता है, ये तो शुरू होई गया आप, पता ही होगा आपको, शुरू हो गया ना, बिकानेर का जो उन्ट महत्सव है, वो मनाया जाता है आपके जन्वरी महाम में याद रिखेगा, शुरूबात हो लिजी अगला है जल जूलनी एकादसी तेहार राजस्तान में कब मना जल जूलनी एकादसी पहले तो जल जूलनी कादसी आते ही दिमाग में आ गया कि ये है भाद्वे में कि दो बाद में देखेंगे, पहले यहां से जुगाड हो रहा है क्या, आप कहेंगे आस्विन है, कारतिक है, भादरपद है हो गया, option number 3, भादरपद सुकल एकादशी को मनाते हैं, जल जुलनी एकादशी, देव उठनी एकादशी आती है, कारतिक महा में, निरजला एकादश आती है, जेश्ट महा में, याद रिखेगा, very very important, ठीक है, तो यहां पर option number है C, next, अगला question, सांजी पुझन, किस में लोग पिरिये है, सांजी जो पुझन है, वो किस के अंदर लोग पिरिये है, बताइए, सांजी जो पुझन है, वो किस में लोग पिरिये, देखिए, एक तो याद रिखेगा, कि सांजी चितरकला आपको पुझा जाए, कि सांजी जो चितरकला है, इसका सम्मन कोण सी चितरसेली से है, तो याद रिखेगा, ना दुवारा चितरसेली से, एक याद रिखेगा, सांजी मंदिर पुझा जाए, तो याद रिखेगा, उदेपुर में ये जो संजी है ये एक लोग कला में भी सामिल है ये कुवारी कन्याई जो गरकी होती है वो बनाती है उसके बाद में जो बड़ी महिलाएं बड़ी बुजिर्ग होती है हमारी दादी बड़ी काकी ये आती है और फिर उसे कुवारी कन्याई दुआरा जो बनाई गए संजी है उसके बारे में कहती है कि वाह बेटा काई बढ़े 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 तो ठीक इस परकार की परसंस आये होती है कुमारी कन्याओं में ये लोग पीरिया है ठीक है चलिए इलिया हाँ तो चलिए फिर ये था आज का हमारा शेशन जिसके अंदर हमने चर्चाएं की आपके आज त तक पुर्ण very important और कल का जो हमारा chapter रहेगा वो रहेगा आपके हस्त कला कोण सा रहेगा याद रिखेगा हस्त कला तो कल very very important हम चर्चाई जिसके बारे में topic की करेंगे वो है आपके हस्त कला ठीक है टीक है किलिए चलिए थीक है चलिए तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में चर्चा करेंगे आप भी पढ़िए आईएगा थियोटिकल उसके बाद में आंकलन कीजिए कि विगत एक्जामों के अंदर जो क्यूशन आये हैं उनके संदर्ब में क्या-क्या बात है ठीक है चलिए ठीक है तो चलिए मिलते हैं आज करें इतना है धन्यवाद मस्तर रहिए और अपनी त्यारी में व्यस्तर रहिए झालिए ठीकल झाली तक है एक्या जड़ाद में आज करें आये हैं आज क्या रहिए हैं व्यस्तर बाद ऑन आब ये एक्रफ़ादादू आप रहिए झालिए प्र रहिए